Welcome back to my channel Fusion Kikki. और फ्रेंड्स, आज का जो एपिसोड है वो है उम्दाए Lucknow का एपिसोड वन। जी हाँ, उम्दाए Lucknow सीरीज़ में मैं आपको लेकर पहुंचती हूँ वैसी जगह, वैसे लोग या वैसी चीज़ों के पास जो Lucknow के अंदर उम्दा या बेहतरीन हैं। और इसी बात पे आज मैं आपको लेकर आ पहुँची हूँ Hazratganj में Garima Mohnani makeup studio and salon. और मैं बिल्कुल ठीक उसके सामने खड़ी हूँ, आप देख सकते हैं। ये salon लोकेटेड है Saharaganj mall के opposite. और फ्रेंड्स, आज हम जो भी हमारी वुड बी brides हैं या जो makeup services लेना चाहते हैं या Lucknow के अंदर जिनको एक अच्छे makeup artist की तलाश है, उस तलाश को हम यहाँ ख़त्म करेंगे। अंदर चलेंगे, Garima Mohnani से करेंगे बहुत सारी बातें, जानेंगे कि क्या-क्या makeup ट्रेंड्स इस वक्त चल रहा है और हमारी upcoming brides को क्या फ़ायदा हो सकता है। तो आइए चलिए चलें। Today we are having a very special guest with us, Mrs. Garima Mohnani. Garima आज Lucknow के अंदर किसी पहचान की मोहताज नहीं है दोस्तों। Makeup Industry में एक जाना माना नाम है। इस वक्त मैं उनके Hazratganj वाले salon में बैठी हूँ, तो आइए चलिए उनसे ही बात करते हैं। Hello Garima, welcome to my channel Fusion Kikki.
Hi, thank you so much, thank you.
जी, तो आ, गरिमा, पहले आप अपने बारे में कुछ बताइए।
मैं Garima Mohnani हूँ, मैं makeup artist हूँ और साथ ही साथ हेयर स्टाइलिस्ट भी हूँ। और ये मेरा सेंटर आशिया Hazratganj में, इनफैक्ट मेरे दो सेंटर हैं, एक Ashiyana में और एक Hazratganj में है। मेरा ये 2017 से हमारा ये सेंटर स्टार्ट किया गया है और इससे पहले मैं लैक्मे के साथ ही वहाँ पे वर्क किया, ऑलमोस्ट 15 इयर्स तक वर्क किया हुआ है। इनफैक्ट थोड़े टाइम के बाद में मैंने बैक स्टेज में भी वर्क किया है, जैसे लैक्मे फैशन वीक्स हैं या फिर मैंने लैक्मे के साथ गुड लुक बुक में भी वर्क किया हुआ है। फिर 2017 में रिज़ाइन करने के बाद मैंने ये अपना सेंटर स्टार्ट किया था।
जी,
Thank you.
thank you so much Garima. उन्होंने अपने बारे में देखा दोस्तों कि हमें कुछ बताया। और पर्सनली मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि जब मेरी इंगेजमेंट थी इसी साल अप्रैल में, तो मैंने अपना makeup गरिमा से ही करवाया था। बहुत अच्छा था फ्रेंड्स। दैट इज़ वाई मैंने कंसीडर किया कि जब मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस इतना अच्छा रहा है तो जो हमारे Lucknow की जो brides हैं, वुड बी brides हैं, उनको भी थोड़ा सा पता होना चाहिए इस बारे में। तो मैम आप हमें ये बताइए कि इस टाइम पे जैसे जो brides हैं उनके लिए आप क्या सजेशन देना चाहेंगी? जी गरिमा बताइए।
सबसे पहले तो जो brides हैं उनको अपनी पहले तो अपनी स्किन केयर के बारे में पता होना चाहिए, जो कि कभी भी जैसे makeup अगर कोई भी लेना चाहता है तो उसके एक दिन पहले कोई भी ट्रीटमेंट नहीं होना चाहिए। जैसे कि रेज़र है, रेज़र का रहता है ट्रीटमेंट, या कोई भी फेशियल है, वैक्सिंग है, ये सबसे पहले तो नहीं लेना चाहिए, because उससे पता नहीं रहता कि हमारे स्किन को क्या रिएक्ट कर जाए। मे बी उनको रैशेस पड़ सकते हैं या फिर बम्प्स भी निकल सकते हैं वैक्सिंग वगैरह से।
और सबसे पहले ये कि उनको अपनी डाइट का ध्यान रखना चाहिए कि उनकी डाइट बिल्कुल प्रॉपर होनी चाहिए और उनको एट आवर्स की तो नींद लेनी ही लेनी चाहिए। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है। फिर उसके बाद में कुछ भी नए प्रोडक्ट्स को लेकर के एकदम से नहीं उन्हें लेना चाहिए, कोई भी ट्रीटमेंट नए प्रोडक्ट्स के साथ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि हमें नहीं पता रहता कि हमारी स्किन को क्या रिएक्ट कर जाए। और साथ ही साथ उन्हें जैसे कि जिस दिन फेशियल, जिस दिन उनका मेकअप रहता है, उनको एक सीविड पैक, सीविड जेल के साथ में जाना चाहिए, जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही हाइड्रेट करता है। साथ ही उनको ना ये भी रहना चाहिए कि उनका मेकअप बहुत न्यूड हो, बहुत ही सटल मेकअप होना चाहिए, जिससे हमारे फीचर्स बहुत हाईलाइट हों। और साथ ही साथ डुई मेकअप का ट्रेंड है, अगर हमारी आंखें जैसे कि छोटी हैं तो हमारे वाटर लाइन पे काजल अप्लाई करके ना एक न्यूड पेंसिल के साथ जाना चाहिए, जिससे कि हमारी आंखें थोड़ी बड़ी दिखती हैं। हाँ, डेफिनेटली अगर हमारी आंखें बड़ी हैं तो हम उनको विंग्ड लाइनर के साथ जा सकते हैं। तो इस तरीके के उनको इन छोटी-छोटी चीज़ों का थोड़ा प्रॉपरली ध्यान देना चाहिए। Thank you.
जी, तो ऑब्वियस सी बात है फ्रेंड्स की गरिमा की बात करने के तरीके से ही आपको ये पता चल गया होगा कि कितनी डेप्थ है और कितनी नॉलेज है उनको इस चीज़ के रिगार्डिंग। तो मैम आप ये बताइए, जैसे अब तो विंटर्स आने वाले हैं, तो इस टाइम पे जो brides हैं उनको कौन सा मेकअप प्रेफर करना चाहिए या फिर क्या लुक्स उनको होने चाहिए?
देखो, आजकल तो ये बात सच है कि आजकल एचडी जैसे कि कैमरा चल रहे हैं, ठीक है, उसी तरीके के आजकल हाई डेफिनेशन मेकअप्स भी होते हैं, जिसमें सबसे एक्सपेंसिव इंग्रेडिएंट्स होता है जो कि होता है क्वार्ट्ज एंड माइका। लोग ज़्यादातर एक्चुअली पहले का ट्रेंड क्या था ना, कस्टमर brides उतनी अवेयर नहीं थी, बट अब क्या है, कहीं ना कहीं उनको थोड़ा ब्रांड कॉन्शियस रहती हैं। जैसे कि जो हम लोग यूज़ करते हैं ब्रांड्स, ठीक है, वो जैसे कि फॉरएवर 52 हो गया या फॉरएवर makeup फॉरएवर हो गया, इन ग्लॉट हो गए हैं, एस टी लॉडर है, डियोर है, और makeup फॉरएवर का एच डी का जो फाउंडेशन आता है सबसे बेस्ट मुझे लगता है, जो कि न्यूड और सटल होता है। तो इस ये जो मेकअप है हम लोग की स्किन को बहुत ही हैवी मेकअप ना दे करके एक बहुत ही न्यूड और सटल मेकअप ही देता है। और वैसे भी अब वो चीज़ पहले की तरह नहीं रहेगी कि हम लोग बहुत केकी मेकअप को कैरी करके चलें, बहुत ही सटल मेकअप ही लोग ज़्यादातर कैरी करते हैं। और पहले ये भी था कि चलो रेड लहंगा है तो हम लोग रेड के अकॉर्डिंग मेकअप करें, बट आजकल के टाइम में ब्राउन मेकअप्स ज़्यादा चल रहे हैं। जैसे ब्राउन स्मोकी हो गया, वो बहुत अच्छा लगता है। और बस ये है कि मेकअप में जितने भी अच्छे और हायर ब्रांड्स के होंगे वो डेफिनेटली उतना अच्छा रिजल्ट देंगे। सबसे बेस्ट ये रहता है आजकल एयर ब्रश या फिर हाई डेफिनेशन का बहुत ट्रेंड है। Thank you.
तो फ्रेंड्स अब थोड़ा हम इनसे जानेंगे कि इनके salon में क्या-क्या से सर्विसेज अवेलेबल हैं और इन केस अगर कोई Lucknow के बाहर से भी ब्राइड आ रही है तो क्या उनके लिए क्या सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकती हैं।
हमारे पास स्किन से ले कर के हेयर, मेकअप ये सब हम लोग कवर करते हैं। और जो हम लोगों के पास में हेयर का सर्विसेज हैं उसमें जैसे हेयर केमिकल सर्विसेज हो गई हैं, ब्यूटी से रिलेटेड सर्विसेज हैं और डेफिनेटली मेकअप तो है ही है हमारे पास में, तो हमारे पास ये ज़्यादा सर्विसेज हैं।
जी। और एक मेरा ये पर्सनल क्वेश्चन भी है, काफ़ी brides को इस चीज़ का रहता है क्योंकि जस्ट आफ्टर योर वेडिंग तो क्या है कि कपल हनीमून के लिए चले जाते हैं, तो एक बहुत स्लीक सा हेयर हो उनका और स्ट्रेट हेयर्स हो विथ लॉट्स ऑफ चूड़ा इन हैंड, ये एक बड़ा ट्रेंड है। तो मैं ये पूछना चाहूँगी मैम आपसे कि केराटीन, स्ट्रेटनिंग और स्मूथनिंग तीनों एक्चुअल क्या है, डिफरेंस क्या है, और एक ब्राइड अगर करवाना चाहे या जनरल भी कोई कराना चाहे तो किसको प्रेफरेंस देनी चाहिए?
सबसे पहले तो हम लोग हेयर बिना देखे हम लोग किसी को गाइड नहीं करते हैं, ठीक है ना।
जी।
और वो एक अलग चीज़ है कि रिबॉन्डिंग से या स्मूथनिंग से बहुत इजी टू मेंटेन करना हो जाता है, बट आजकल के टाइम में ये भी देखा जाता है कि थोड़ा हेयर ना आजकल वॉल्यूम ज़्यादा लोग क्रिएट करना चाहते हैं कि वॉल्यूम हेयर ज़्यादा ट्रेंड में है, तो डेफिनेटली आजकल कैरेटिन का बहुत ट्रेंड है।
जी।
कैरेटिन हमारे बालों की इलास्टिसिटी को तो इम्प्रूव करती करती है और साथ ही साथ हमारे हेयर को थोड़ा मैनेजेबल कर देती है, रिलैक्स कर देती है। तो ये सर्विसेज आप डेफिनेटली ले सकते हैं।
ओके। तो ज़ाहिर सी बात है फ्रेंड्स, आपको एक क्लैरिटी तो हो गई होगी और जैसा उन्होंने बताया बिल्कुल ठीक कि बिना हेयर को देखे या फिर पता करे कि टेक्सचर क्या है, कैसा है, कौन सी सर्विसेज लेनी है, एकदम रैंडमली डिसीजन नहीं होना चाहिए। और इस वक्त करेंटली Lucknow के अंदर मैम के दो ब्रांचेस हैं, एक Hazratganj में है और दूसरा Ashiyana में।
Ashiyana में।
तो आप चाहें तो इस वाले ब्रांच या Ashiyana दोनों में जा सकते हैं। अब थोड़ी डिस्काउंट की बात कर लेते हैं। तो मैम इन केस अगर कोई FUSION KIKKY के रेफरेंस से आता है ब्राइडल मेकअप के लिए तो क्या कुछ डिस्काउंट होएगा?
डेफिनेटली हम लोगों के पास में इनफैक्ट अभी भी ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पे ही चल रहे हैं। और वैसे भी मैं इतनी स्टबन नहीं हूँ कि अगर कोई क्लाइंट आता है तो मैं इतनी स्टबन, डेफिनेटली हम लोग अपनी तरफ से भी बेस्ट सर्विस देते हैं और डिस्काउंट दे करके डिस्का सर्विसेज में भी डिस्काउंट नहीं देते।
जी बिल्कुल। थोड़ा मैम प्री ब्राइडल सर्विसेज के कौन-कौन से पैकेज अवेलेबल हैं आपके पास में, स्टार्टिंग रेंज क्या है, ये थोड़ा बता दीजिए।
हमारे पास जो स्टार्टिंग है वो फाइव थाउजेंड से स्टार्ट है, फिर उसके बाद में हमारे पास ट्वेंटी वन थाउजेंड तक की प्री ब्राइडल सर्विसेज हैं। और अगर ब्राइडल के साथ अगर प्री ब्राइडल सर्विसेज देखते हैं तो हमारे पास ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से ले करके थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक विथ मेकअप सर्विसेज हैं हमारे पास।
That means makeup and pre bridal both.
Pre bridal services both.
Ji. I hope दोस्तों कि आपको गरिमा जी से ये छोटी सी बातचीत काफ़ी पसंद आई होगी और आपकी बहुत सारी क्वेरीज़ का भी आपको आंसर्स मिल गया होगा। और बाकी बातों के लिए ज़्यादा जानकारी के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में उनका phone number, address, location, salon का बाकी चीज़ें मेंशन कर दूंगी। तो अगर आप Lucknow में रहते हैं या फिर यूपी में कहीं भी रहते हैं, वेडिंग वेन्यू आपका यहाँ पे है आप या आप कुछ सर्विसेज लेना चाहते हैं तो मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन पे एक बार आप यहाँ ज़रूर विज़िट करें। और जैसा कि मैम ने बताया कि अगर आप प्री ब्राइडल और मेकअप दोनों एक साथ इंक्लूड करके यहाँ से लेते हैं तो काफ़ी डिस्काउंट हो जाएगा। और या FUSION KIKKY चैनल के थ्रू अगर आप आते हैं तो भी जितना पॉसिबल है उतना डिस्काउंट भी हो जाएगा, क्योंकि ऐसा होता है ना मोस्ट ऑफ द टाइम ये डिस्काउंट या सेल वर्ड सुन के बड़ा अच्छा लगता है। अगर हम पे कर रहे हैं तो हमें लगता है चलो ट्वेंटी परसेंट ऑफ हो जाए, टेन परसेंट ऑफ हो जाए, लेकिन उसके साथ साथ जो क्वालिटी है या जो मेकअप ये प्रोवाइड करती हैं वो भी बहुत जेन्युइन और बहुत अच्छा है। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे कि क्लाइंट की जो डिमांड्स है उसको केटर किया जाता है। मैम खुद सब चीज़ें देखती हैं पर्सनली, इंडिविजुअली एक एक क्लाइंट के ऊपर उनकी नज़र रहती है, क्योंकि मैंने खुद भी करा, so I have a lot of experience कि मैं कह सकती हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छे से सब चीज़ें की। तो एक बार आप यहाँ पे ज़रूर विज़िट करें। Thank you so much Garima आपका कीमती समय देने के लिए।
Thank you so much. Thank you यार, thank you so much Kritika.
अभी गरिमा जी की टीम हमारे साथ है। हेलो जी, तो आप बताइए कि क्या-क्या प्रोडक्ट्स इस वक्त आपके पास हैं?
Hello ma'am. मैम हमारे पास जीके है, ओलाप्लेक्स है एंड सॉस्कॉफ का कलर हमारे यहाँ यूज़ होता है एंड बेस्ट है जीके, आप जीके भी करवा सकते हैं। ओलाप्लेक्स सबसे माइल्ड प्रोडक्ट होता है जो आप कलर के साथ भी करवा सकते हैं एंड किसी प्रोडक्ट के साथ आप करवाते हो तो वो आपके हेयर्स को माइल्ड माइल्ड प्रोडक्ट देता है एंड हेयर को डैमेज नहीं होने देता है।
Okay, thank you so much. और उसके अलावा आप क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और मुझे थोड़ा सेक्शन, थोड़ा अपना salon दिखाते भी चलिए।
ओके मैम, आ जाइए।
चलिए, ये आपका मेकअप एरिया है?
यस मैम, ये हमारा मेकअप एरिया एरिया है, यहाँ पर हमारा मेकअप होता है और ब्राइडल्स बहुत अच्छे से रेडी होती हैं एंड खुश भी होती होके जाती हैं क्योंकि मैम का मेकअप वाकई बहुत अच्छा है।
जी जी, thank you so much.
Thank you. आप आ जाइए।
तो फ्रेंड्स ये गरिमा मैम का मेकअप एरिया है। उसके बाद आप बाकी जो salon की जो सर्विसेज हैं उसका एरिया भी हम देख लेते हैं, जो काफ़ी वेल मेंटेन्ड और क्लीन है, क्योंकि सैनिटाइजे सैनिटाइजेशन का भी मुझे काफ़ी यहाँ पे सब कुछ दिख रहा है। ऑब्वियस सी बात है, पोस्ट कोविड के बाद भी we have to clean and maintain everything so that कि जो कस्टमर्स हैं उनकी हाइजीन का भी ध्यान रखा जाए।
यस मैम।
What's a good name?
जी हाँ।
जिया। तो जिया बताइए।
ये हमारा ब्यूटी एरिया है एंड हेयर का भी इस साइड हेयर का होता है, अंदर ब्यूटी का काम होता है हमारा। और यहाँ पर हर सर्विस मिलती है आपको, कोई भी सर्विस आप करवा सकते हो यहाँ पर।
जी ओके। और वो क्या आपका स्पा चेयर और पेडिक्योर चेयर वगैरह है?
यस मैम, ये हमारी स्पा, ये शैम्पू स्टेशन है, वो पेडिक्योर सेशन है और ये हमारे ब्राइडल रूम है।
ओके।
फेशियल रूम है, सॉरी, ये हमारा फेशियल रूम है।
ओके, और कौन कौन से फेशियल ज़्यादा इस टाइम जो लोग हैं वो पसंद करते हैं?
ये ओ थ्री का है, कसमारा है और ब्लोसम कोचर है एंड अभी तक ज़्यादातर लोग यही करवा रहे हैं क्योंकि ओ थ्री एंड कसमारा ज़्यादा चल रहा है क्योंकि वो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है।
ओ थ्री और रिज़ल्ट अच्छा देता है।
जी हाँ, बिल्कुल।
Okay, thank you so much Jiya हमारे साथ है, उन्होंने मैम के salon का बहुत अच्छा टूर हमें कराया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि इनका salon सेटअप भी बहुत अच्छा है और आपको लोकेशन मैं बता दूं बहुत ही प्राइम लोकेशन है, बिल्कुल आपको Saharaganj mall के opposite में है। तो आपको ऐसा ढूंढने में या फिर बहुत कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि बहुत कहीं अंडर इंटीरियर जाना है।
opposite आपको मिल जाएगा।
और सेटअप बहुत अच्छा है, सैनिटाइजेशन का भी बहुत ध्यान रखा गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ मैम के salon में आप ज़रूर विज़िट करें।